सुप्रभात, गुड मॉर्निंग, वंदे मातरम। आपका दोस्त ईश नारंग फिर से एक नई कहानी के साथ उपस्थित है सुबह वाले इस शो में। कहानी वो जो दिल को छू जाए, कहानी वो जो कुछ संदेश दे जाए, और कहानी वो जो लगे कि ये तो कहीं ना कहीं मेरे जीवन से संबंधित है। बस ऐसी ही एक कहानी और लेके आया हूँ। आज मंगलवार का दिन है और आज की कहानी रामायण के कुछ प्रसंगों से प्रेरित है। रामायण रामायण एक ऐसा महाकाव्य जो कि हमें बताता है कि हमें जीवन जीना कैसे है, हमें जीवन में क्या करना चाहिए। और अगर महाभारत की बात करें तो वो ये बताता है कि हमें जीवन में क्या नहीं करना चाहिए। तो इन दोनों चीज़ों को, रामायण और महाभारत को हम पढ़ते रहें, उसको अपने जीवन में उतारते रहें, तो हमें समझ में आ जाएगा कि हमें जीवन में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। तो ये ऐसे हैं हमारे महाकाव्य, ऐसे हैं हमारे पुराने ग्रंथ, जिससे हमें हमेशा शिक्षा ही मिलती है। चलिए वापस आते हैं हम अपनी कहानी पर। कहानी कहानी रामायण के उस अंश की है जिस समय हनुमान जी अशोक वाटिका में पहुँच जाते हैं सीता जी की खोज खबर लेने, और वो पेड़ के, उस पेड़ के ऊपर, उस वृक्ष के ऊपर बैठे होते हैं जहाँ जिनके नीचे सीता जी बैठी हुई होती हैं। और तभी रावण आता है और कुछ ऐसी बात होती है कि रावण अपनी तलवार निकाल लेता है सीता जी को मारने के लिए। और हनुमान जी के मन में आता है कि मैं अभी पेड़ से नीचे उतरूं और तलवार छीनकर रावण का सर काट दूं। पर ये क्या, तभी रावण की धर्मपत्नी मंदोदरी आती है और उनका हाथ पकड़ लेती है और वो रावण को रोक देती है कि सीता जी को नहीं मारना, और रावण चला जाता है। और फिर, फिर उसके बाद जो घटनाएँ घटती हैं उसमें विभीषण की पुत्री त्रिजटा सीता जी को ये बताती है कि एक बंदर राम का दूत बन के आया है और वो ऐसे ऐसे करके लंका में आग लगा देगा, ऐसा मैंने स्वप्न देखा है। ये सुनकर सीता भी बड़ी हैरान होती है, परंतु हनुमान जी और भी ज्यादा आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि पहला तो ये कि त्रिजटा को कैसे ये पता लगा कि मैं यहाँ आया हुआ हूँ, उसको ऐसा स्वप्न कैसे आया। दूसरा ये कि ये कैसे होगा, परंतु राम जी का नाम लेके वो अपना कर्तव्य करने में आगे जुट जाते हैं। और फिर जब रावण के दरबार में पहुँचते हैं और रावण उनको अपने सैनिकों को आज्ञा देता है कि इस वानर को मार दिया जाए। तभी विभीषण जी आगे आते हैं और वो कहते हैं, दूत को मारना अनीति है और उनकी जान बचा लेते हैं। हनुमान जी फिर हैरान होते हैं कि जिस काम के लिए मैं आया था, वो काम कर तो भगवान ने, भगवान श्री राम ने रावण की पत्नी से करवा दिया। मुझे बचाने का काम विभीषण जी ने कर, विभीषण जी से करवा दिया। बड़ा हैरान होते हैं और फिर आज्ञा दी जाती है कि हनुमान की पूंछ में आग लगाकर, कपड़ा बांधकर, घी डालकर आग लगा दी जाए। और हनुमान जी तो अब मुस्कुराए महीना नहीं रहते। वो ये कहते हैं कि मैं तो हैरान था कि आग कैसे लगाऊँगा लंका में, लंका को कैसे जलाऊँगा, कहाँ से कपड़ा लाऊँगा, कहाँ से घी लाऊँगा, कहाँ से तेल लाऊँगा और कहाँ से मैं आग ढूंढता फिरूँगा इतनी बड़ी लंका में। तो देखो ये काम भी खुद रावण ने कर दिया। तो उनको समझ में आती है कि ये श्री राम तो अपना काम जब रावण से भी करवा सकते हैं, रावण की पत्नी से, रावण के भाई से करवा सकते हैं, तो मैं कित, कितना बड़ा मूर्ख हूँ जो मैं ये सोच रहा था कि ये सब मैं कर रहा हूँ। करवाने वाले तो वो ऊपर बैठे राम हैं, श्री राम हैं, जो हर काम करवा देते हैं। और हम स्वयं भी अपने जीवन में कितनी बार ऐसा भ्रम पाल लेते हैं कि ये काम तो मैंने किया, उस काम का श्रेय वो खुद लेना चाहते हैं, असल में करवाने वाले तो श्री राम हैं। और वो सब काम अपने भक्तों से, अपने दुश्मनों से भी करवा लेते हैं। भगवान काम अपना इंसान से नहीं, शैतान से भी करवा लेते हैं। तो ऐसी बहुत सी घटनाएँ हैं जो रामायण के अंदर, महाभारत के अंदर हमारे को बहुत सारी सीख देती हैं। केवल कोशिश है, केवल विश्वास रखिए अपने उस ऊपर वाले पर। मेरे राम पर जब हम विश्वास करेंगे तो हमारे सब काम बनते चलेंगे। वो ऊपर बैठे हैं करवाने के लिए, सब काम हमारे से करवा ही लेंगे। तो आज की कहानी यहीं तक। कल हम फिर से मिलेंगे एक नई कहानी के साथ। कहानियां तो जीवन बदल देती हैं, कहानियां जीवन की दिशा बदल देती हैं। तो आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। विश्वास रखिए, ऊपर वाला आपसे भी वो सब काम करवा लेगा जो आप करना चाहते हैं। तो कल सुबह तक के लिए don't worry, be happy.